दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Solar Tech में। आज हम बात करेंगे कि solar plant जब हम लोग लगाते हैं तो उसमें जो कंपोनेंट्स होते हैं उसका सिलेक्शन किस तरह से करें, किस तरह से हम अपने बेस्ट solar plant सेलेक्ट करें। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सोलर पैनल सिलेक्शन की। सोलर पैनल सिलेक्शन में कई सारे पॉइंट होते हैं, जिनमें से जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, सबसे पहला एफिशिएंसी। एफिशिएंसी जितनी ज़्यादा होगी सोलर पैनल की उतना ही अच्छा होगा। उसके बाद बात करते हैं टेम्परेचर कॉफिशिएंट। टेम्परेचर कॉफिशिएंट होता है कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है सोलर पैनल की जो जनरेशन पावर होती है, कैपेसिटी होती है, वो घटती जाती है। 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे सबसे ज़्यादा होती है, जो मैक्सिमम उसमें रेटेड पावर बोलते हैं। उसके बाद जितना पर डिग्री वो बढ़ता जाएगा उतना उसका जनरेशन कम होता जाता है। तो टेम्परेचर कॉफिशिएंट किसी भी पैनल का जितना कम होगा वो पैनल उतना ही अच्छा होगा। उसके बाद में बात करते हैं वारंटी। वारंटी जैसा कि आप जानते हैं दो तरह की वारंटी आती है सोलर पैनल में। एक होती है कि प्रोडक्ट वारंटी होती है, दूसरी होती है उसकी परफॉर्मेंस वारंटी। नॉर्मली अभी जो मैक्सिमम सोलर पैनल मैन्युफैक्चरर्स हैं वो वारंटी, जो प्रोडक्ट की वारंटी है वो 10 इयर्स देते हैं और परफॉर्मेंस वारंटी 25 इयर्स की देते हैं। अभी उसमें आप कंपेयर कर सकते हैं कि किसी में कुछ कुछ प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर्स जो हैं वो ज़्यादा वारंटी भी दे रहे हैं या फिर उसके अंदर वो परसेंटेज ज़्यादा देते हैं, मॉड्यूल एफिशिएंसी ज़्यादा देते हैं, डिग्रेडेशन कम होता है, तो वो आप कंपेयर कर सकते हैं। उसके बाद में आप उसके बाद पॉइंट आता है पैनल का वेट। अभी देखिए ये पूरा पूरा डिपेंड करता है कि उसके जो मटेरियल जो यूज़ किया गया है उसे बनाने में, उसके ऊपर डिपेंड करता है पैनल का वेट। अगर उसका फ्रेम की थिकनेस अच्छी होगी, फ्रेम में जो मटेरियल यूज़ हुआ है, एल्यूमिनियम यूज़ हुआ है, उसकी थिकनेस अच्छी होगी, फिर बैक शीट की क्वालिटी हैवी होगी, तो डेफिनेटली उसका वेट भी ज़्यादा होगा। ग्लास की थिकनेस होती है, ग्लास की थिकनेस भी देखने वाली चीज़ होती है। ग्लास भी अलग अलग थिकनेस का लोग लगाते हैं, तो जितनी थिकनेस ज़्यादा होगी उतना स्ट्रॉन्ग पैनल रहेगा। अगर उसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं तो ग्लास भी कई टाइप के आते हैं, उसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप की कोटिंग्स की होती हैं, तो वो चीज़ भी देखने वाली होती है। उसके बाद में हम लोग बात करेंगे सोलर ग्रिड टाई इन्वर्टर की। यहाँ पर हम ग्रिड टाई इन्वर्टर के ही बारे में बात कर रहे हैं। डिफरेंट डिफरेंट इन्वर्टर्स के लिए हम फिर कभी दूसरे वीडियो में डिस्कशन करेंगे। तो पहला पॉइंट है इनपुट वोल्टेज रेंज। किसी भी इन्वर्टर में जो डीसी इनपुट दी जाती है उसकी एक वोल्टेज रेंज रहती है।
तो ये वोल्टेज की जो रेंज है वो जितनी ज़्यादा ब्रॉड होगी, मतलब कम वोल्टेज पे स्टार्ट होने वाला और ज़्यादा वोल्टेज तक ऑपरेट होने वाला इन्वर्टर वो ही बेस्ट है, तो वो आप वहाँ कंपेयर कर सकते हैं। फिर मैक्सिमम डीसी इनपुट कैपेसिटी, ये एक डिज़ाइन का फैक्टर है जो हर मैन्युफैक्चरर अपने अपने डिज़ाइन के हिसाब से डिसाइड करता है। तो डीसी इनपुट कैपेसिटी जितनी ज़्यादा होगी इन्वर्टर की, तो उसमें एक तो आपकी पर वाट कॉस्ट कम हो जाती है, और दूसरी चीज़ ये है कि उसमें एक कहीं ना कहीं इन्वर्टर की जो बिल्ड क्वालिटी है वो शो होती है कि वो कितनी डीसी मैक्सिमम कैपेसिटी ले सकता है। इसके बाद में सेफ्टी की बात कर लेते हैं। Inverters manufacture different different safety features देते हैं अपने इन्वर्टर्स में, आप उनको कंपेयर कर सकते हैं। जैसे कुछ फ्यूजेज इनबिल्ट देते हैं, SPD inbuilt देते हैं, डीसी स्विचेज इनबिल्ट देते हैं, तो वो आप वहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं। तो जितनी ज़्यादा सेफ्टीज़ रहेंगी इन्वर्टर में उतना ही अच्छा है। फिर आती है बात मैक्सिमम एफिशिएंसी। इन्वर्टर की मैक्सिमम एफिशिएंसी जो है डिफरेंट डिफरेंट इन्वर्टर मैन्युफैक्चर अलग अलग देते हैं, थोड़ा बहुत डिफरेंस रहता है इनमें, तो वो आप कंपेयर कर सकते हैं कि जो मैक्सिमम एफिशिएंसी वाला इन्वर्टर हो वही आप कंसिडर करें। इसके बाद में हम आते हैं माउंटिंग स्ट्रक्चर पे। अभी सोलर पैनल लगाने के लिए माउंटिंग स्ट्रक्चर की ज़रूरत पड़ती है। ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हवा, पानी, धूप वगैरह सब कुछ झेलता है। तो इसमें जो MNRE के थ्रू अप्रूव्ड है मोस्टली स्ट्रक्चर, तो उसके अंदर में हॉट डिप गैल्वेनाइज जिसको HDG type बोलते हैं, और दूसरा होता है एल्युमिनियम का। तो ये स्ट्रक्चर में एक जो टेक्निकल है कि 170 किलोमीटर पर आवर की स्पीड की विंड, मतलब विंड स्पीड को विदस्टैंड करने की, सहने की क्षमता उसमें होनी ज़रूरी है। ये MNRE की गाइडलाइंस है। तो ये सर्टिफिकेशन आपका जो स्ट्रक्चर सप्लायर है आपको उससे कंफर्म करना पड़ेगा कि आपको जो वो स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहे हैं वो इतनी कैपेसिटी की स्पीड वाली विंड को 170 किलोमीटर पर आवर की स्पीड की विंड को झेल पाएगा कि नहीं झेल पाएगा, क्योंकि कभी साइक्लोन वगैरह आया तो पूरा का पूरा solar plant की पूरे सारे पैनल के साथ में उड़ गया तो हो सकता है। अगर हॉट डिप GI वाला अगर आप स्ट्रक्चर सेलेक्ट कर रहे हैं तो उसमें ये ध्यान रखिएगा कि साइट पे आकर कोई भी फैब्रिकेशन ना हो, जो भी है सिर्फ नट बोल्टिंग होनी चाहिए, फैब्रिकेशन प्री फैब्रिकेटेड ही पूरा होना चाहिए वो, अदरवाइज़ उसका कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप साइट पे लाके उसकी कटिंग वेल्डिंग करवाते हैं तो आपका पैसा वेस्ट जा रहा है। फास्टनर्स उसमें चेक करने के होते हैं, फास्टनर वो कौन से लगा रहे हैं, स्टेनलेस स्टील के फास्टनर होने चाहिए, मोस्टली 304 SS का ग्रेड होता है।
तो वो फास्टनर्स होने चाहिए। उससे लो ग्रेड के 202 वगैरह भी आता है, पर उसमें रस्टिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। 304 या 316 ग्रेड के जो फास्टनर्स होते हैं SS में, स्टेनलेस स्टील, वो रस्टिंग नहीं खाते हैं, कभी भी रस्ट नहीं आती उन पर। उसके बाद में बात करेंगे केबल्स की। तो इसमें solar plant में दो टाइप की केबल्स लगती हैं, DC cables और AC cables. तो DC cables में देखने वाली चीज़ ये होती है कि वो एक रेपुटेड मैन्युफैक्चरर द्वारा बने हुए होने चाहिए, अच्छी कंपनी के बने हुए होने चाहिए। और दूसरा TUV एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सोलर केबल का स्टैंडर्ड उन्होंने डिसाइड किया हुआ है और वो एक सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करते हैं मैन्युफैक्चरर को। तो MNRE की गाइडलाइन के हिसाब से जो है उनको TUV standard वाली केबल ही यूटिलाइज़ करने का परमिशन है सभी जितने भी सोलर कंपनियां हैं उनको। तो ये ध्यान देना है कि वो जो केबल यूज़ कर रहे हैं DC side में स्पेशली, तो वो TUV approved है कि नहीं। उसके बाद में AC cables में डेफिनेटली रेपुटेड ब्रांड का होना ज़रूरी है, और क्योंकि वो लोग क्वालिटी स्टैंडर्ड मेंटेन करते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि उसमें ISI mark होता है, ISI standard के हिसाब से बनी हुई है कि नहीं, तो वो केबल आपको ISI certification उसका होना चाहिए। फिर केबल्स को जगह जगह बांधने के लिए, लगाने के लिए केबल टाइज को मैक्सिमम जो सोलर कंपनीज हैं बहुत ही इग्नोर करती हैं, बड़ा तुच्छ मानी जाती हैं चीज़ें, पर ये चीज़ भी उतनी ही इम्पोर्टेंट है जितनी कि बाकी चीज़ें, क्योंकि आपका solar plant के लिए जो केबल्स लगाई जाती हैं वो कहीं ना कहीं इसके थ्रू, केबल टाइज के थ्रू बांधी जाती हैं, उनको फिक्स किया जाता है जिससे कि वो प्रॉपरली लगी रहें और इधर उधर झूले नहीं। तो ये मोस्टली दो टाइप की जो है केबल टाइज स्टैंडर्ड जो इसमें यूज़ कर सकते हैं सोलर एप्लीकेशन में। एक तो होती हैं UV protected cable tie, UV मतलब अल्ट्रा वायलेट प्रोटेक्टेड। तो ये टाइप की जो केबल टाइज होती हैं वो सनलाइट से हार्ड नहीं होती हैं और उसके बाद क्रैक भी नहीं होती हैं, बहुत लंबे टाइम तक चलती हैं। नॉर्मली अगर सादा जो केबल टाइज आप मार्केट में देखते हैं वो अगर यूज़ कर ली तो वो मुश्किल से 6 महीने के अंदर ही पूरी हार्ड हो जाएगी, क्रैक हो जाएगी, टूट जाएगी और केबल आपके फिर झूलने शुरू हो जाएंगे। और दूसरी केबल टाइज होती हैं स्टेनलेस स्टील की, वो थोड़ी सी महंगी आती हैं पर वो लाइफ लॉन्ग वो रहती है, उसकी लाइफ साइकिल काफ़ी लंबा होता है। इसके बाद में बात करेंगे अर्थिंग की। तो अर्थिंग में बहुत सारी कंजूसी की जाती है और इसके बारे में जो एंड कस्टमर होता है उसको कई बार पता ही नहीं होता कि क्या करना है, कैसा होना चाहिए। तो MNRE ने इसके लिए जो गाइडलाइंस डिसाइड की हुई हैं उसमें 3 तरह की अर्थिंग देनी कंपलसरी दी रखी गई हैं।
एक होती है डीसी साइड, जो आपका solar plant का डीसी साइड है वहाँ पे सोलर पैनल्स वगैरह को उनको सबको अर्थिंग करके उसकी अर्थिंग की जाती है। अर्थ पिट उसका एक बनाया जाता है और सभी को स्ट्रिप के थ्रू अर्थिंग की जाती है। फिर रहता है एसी साइड, आपका इन्वर्टर के बाद की जो पूरा पार्ट रहता है वो रहेगा एसी साइड, तो उस साइड की एक अर्थिंग होती है। तीसरी होती है लाइटनिंग अरेस्टर। लाइटनिंग अरेस्टर क्या होता है कि कभी भी जो आसमान में बिजली चमकती है उसके चमकने से कभी कभी वो गिर जाती है किसी भी चीज़ पे, तो आपका solar plant कभी ख़राब ना हो, डैमेज ना हो जाए, पूरी तरह जल ना जाए, उसके लिए उसमें लाइटनिंग अरेस्टर लगाए जाते हैं और उसकी अर्थिंग करना भी सेपरेट अर्थिंग होना चाहिए, वो भी ज़रूरी है। इसके बाद में आता है डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स। अभी डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स दो टाइप के होते हैं, एसी साइड के लिए डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स रहता है और डीसी साइड में डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स रहता है। अभी इसमें डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स में ऐसा कोई स्टैंडर्ड फार्मूला नहीं है उसका। सबसे पहले इसके लिए आपको इन्वर्टर को कंसीडर करना पड़ेगा अपना। आपने जो इन्वर्टर सेलेक्ट किया है उसमें क्या क्या सेफ्टी फीचर्स दिए हुए हैं। जैसे कुछ इन्वर्टर्स में इनबिल्ट वो लोग SPDs मतलब SPD मतलब सर्ज प्रोटेक्शन डिवाइसेस दी होती हैं और फ्यूज़ दिए होते हैं। तो आपको उसमें अपने डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स में फ्यूज़ और SPD लगाने की फिर ज़रूरत नहीं है, अगर उसमें दिया हुआ है तो डबल डबल पैसा ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है उसमें। तो ये चीज़ देख के आपको उसमें जो आपका टोटल सर्किट है एसी साइड या डीसी साइड में, उसमें SPD, fuse और एक डिस्कनेक्शन स्विच, तीन चीज़ें होना ज़रूरी है। तो वो आप देख लें कि आपको किस तरह से इन्वर्टर में प्रोवाइड किया हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं किया है तो आपको डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स के अंदर वो चीज़ इंस्टॉल करवानी पड़ेगी और उसमें प्रॉपर रेटिंग होनी चाहिए और अच्छी ब्रांड का होना चाहिए जो कि ज़रूरत के टाइम पे फंक्शन भी करे, नहीं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसी प्रकार से एसी डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स में SPDs होती हैं, फ्यूज़ की जगह पे MCBs use करते हैं या फिर जो आइसोलेशन के लिए MCCB लगाते हैं, थ्री फेस वगैरह रहते हैं। तो थ्री फेस वाले में एक चीज़ और दी जाती है, single phase preventer. Single phase preventer क्या होता है कि अगर तीन फेस आपके हैं उनमें से कोई एक फेस या फिर तीनों फेस एकदम चले जाते हैं तो वो इन्वर्टर को आइसोलेट कर देता है बाकी के सर्किट से। तो ये एक प्रोटेक्शन के लिए दिया था। इन्वर्टर में इनबिल्ट प्रोटेक्शन भी होती है, पर एक ये सेकेंडरी डबल प्रोटेक्शन दी हुई है क्योंकि इससे कभी एक्सीडेंट ना हो जाए इसके लिए। तो दोस्तों आज हमने जो डिस्कस किया solar plant के लिए, आशा करते हैं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि इस तरह की और भी नई नई जानकारियाँ हम आपको देते रहें। इसी के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सुरक्षित रहिए, घर पे रहिए और हाथ धोते रहिए।